फ्रेंड, YouTube पर वीडियो अपलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के अंदर कोई भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ पर गूगल क्रोम को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद आपको राइट साइड में गूगल ऐप्स का आइकन मिलेगा, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको यूट्यूब पे क्लिक करके यूट्यूब को ओपन कर लेना है, या फिर जो आप डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ यूट्यूब। आपको सिंपली सर्च कर लेना है। तो आपके सामने जो है फर्स्ट वेबसाइट आएगी यूट्यूब की, जो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करते ही आपका यूट्यूब ओपन हो जाएगा। जब आपका यूट्यूब ओपन हो जाता है तो उसके बाद आपको यहाँ पर प्लस का आइकन मिलेगा, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, अपलोड वीडियो, गो लाइव। तो हम अपलोड वीडियो के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का एक विंडो ओपन हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पर जो है आप दो तरीके से वीडियो अपलोड कर सकते हो। पहला जो तरीका है वो है ड्रैग एंड ड्रॉप का। आपको सिंपली अपनी वीडियो को ओपन कर लेना है फाइल में जाके। तो जो है मैं इस वीडियो को अपलोड करने वाला हूँ, तो सिंपली इसको ड्रैग करके नीचे लेके आऊँगा और यहाँ पर लाकर इसे छोड़ दूँगा। तो ये जो है यहाँ पर अपलोड अपलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन जो है मैं ऐसे नहीं करने वाला हूँ। मैं सिंपली क्या करूँगा फ्रेंड, यहाँ पर जो है सेलेक्ट फाइल का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करूँगा। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारी जो है फाइल ओपन हो जाएगी। यहाँ से हम अपना वीडियो सिलेक्ट कर लेंगे। तो मैं जो अपना वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद ओपन के ऊपर क्लिक करूँगा तो ये जो है अपलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से जो है आप अपना टाइटल दे सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर अपना टाइटल डाल देता हूँ। यहाँ पर मैं अपना टाइटल डालूँगा youtube par video kaise dale. उसके बाद फ्रेंड यहाँ पर जो है नीचे आप अपना डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं। आप अपने हिसाब से जो भी आपका डिस्क्रिप्शन है वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। नीचे आपको यहाँ पर थंबनेल सेट करना होता है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप यहाँ पर थंबनेल ना डालें, आप जो है वाई टी स्टूडियो के अंदर जाके थंबनेल डालें, जो मोबाइल में एप्लीकेशन होता है वहाँ से। अगर आपकी कोई प्लेलिस्ट है और आप इस वीडियो को प्लेलिस्ट में ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से जो आप प्लेलिस्ट ऐड कर सकते हैं। नीचे आपको ऑडियंस सेलेक्ट करनी है तो यहाँ पर मैं नो पे क्लिक करूँगा। उसके बाद आपको शो मोर के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ से आप अपनी वीडियो में टैग डाल सकते हैं। थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पर जो आपको ऐड टैग का ऑप्शन मिलेगा इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टैग डाल देना है। तो मैं यहाँ पर टैग डाल देता हूँ जैसे कि। उसके बाद आपको एंटर प्रेस करेंगे तो आपका जो है youtube par video kaise dale ये वाला जो है टैग लग गया। आप जो मर्जी है वो टैग आप डाल सकते हैं अपनी वीडियो के हिसाब से। नीचे आप अपनी वीडियो की लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं hindi में बनाता हूँ तो hindi लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ।
उसके बाद फ्रेंड आपको थोड़ा नीचे नीचे आना है, यहाँ पर आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड आप अपनी वीडियो के अंदर यहाँ से जो है सब टाइटल डाल सकते हैं, ऐड के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आप अपनी वीडियो के अंदर एंड स्क्रीन भी लगा सकते हो लास्ट में, तो जो है आपको ऐड के ऊपर क्लिक करना है तो आप यहाँ से जो है एंड स्क्रीन लगा पाओगे। आप अपनी वीडियो के अंदर आई कार्ड भी लगा सकते हो जिसको हम आई बटन बोलते हैं, तो आप जो है यहाँ पर क्लिक करके आई बटन भी लगा सकते हो। सब कुछ हो जाने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, आपको इसे छोड़ देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आप अपनी वीडियो को यहाँ से प्राइवेट कर सकते हो, अनलिस्टेड कर सकते हो, पब्लिक कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर पब्लिक करूँगा। अगर आप चाहें तो अपनी वीडियो को शेड्यूल भी कर सकते हैं, जैसे कि अगर आपको चाहिए कि मेरे वीडियो उस डेट को दिखे या फिर जो उस टाइम को दिखे, पब्लिक शो हो, तो जो है आप इसमें शेड्यूल डाल सकते हो, या फिर जो आप पब्लिक करके इसे जो है पब्लिश पे क्लिक कर दीजिए तो आपका वीडियो जो है अपलोडिंग लग जाएगा। अभी फ्रेंड आप देख रहे हैं हमारा जो वीडियो है वो टेन परसेंट जो है अपलोड हो चुका है। उसके बाद जो आपको यहाँ से इसे क्लोज़ कर देना है। जैसे आप इसको क्लोज़ करेंगे तो आपको जो है यहाँ पर दिखता रहेगा आपका वीडियो कितने परसेंट अपलोड हो गया है, यहाँ पर भी आपको दिखता रहेगा। जब ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा तो आपका वीडियो सक्सेसफुल यहाँ से जो है अपलोड हो जाएगा। अगर आप इस वीडियो को डिलीट करना चाहते हैं तो आपको सिंपली यहाँ पर आना है, थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आप अपनी वीडियो को डिलीट कर सकते हैं, या फिर जो है आप यहाँ पर कैंसिल के ऊपर क्लिक करके भी जो है अपनी वीडियो को जो है डिलीट कर सकते हैं। उम्मीद है फ्रेंड आज का वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं ऐसी एक और नेक्स्ट वीडियो में।